आप सभी का Crack Exam Online के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम राजस्थान सरकार की योजनाएं करने वाले हैं। प्लस मैं आपको यहाँ पर ये कहना चाहूँगा, लगभग हम 49 50 योजनाओं के आसपास हम योजनाएं करेंगे, जिनमें से 33 तो हमारी फ्लैगशिप रहेगी। 33 योजनाएं कौन सी रहेगी? फ्लैगशिप स्कीमें रहेंगी। पहले मैंने आपको सताईस बताई थी, गलती से अट्ठाईस है साथियों, और वर्तमान में कितनी हो चुकी है? तैंतीस हो चुकी है। पहले अट्ठाईस थी, वर्तमान में तैंतीस हो चुकी हैं। तो वो तैंतीस फ्लैगशिप्स की योजनाएं भी पढ़ेंगे और राजस्थान की कुछ अन्य महत्वपूर्ण योजनाएं और बचती हैं तो वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। लगभग आज की इस वीडियो में उनचास से पचास योजनाएं हम करेंगे और प्रयास करेंगे कि इसी वीडियो में हमारी कंप्लीट हो जाए। तो वीडियो को एंड तक देखना, सभी साथियों के साथ इसको शेयर करना, लाइक एंड कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो लगा कैसा है। फर्स्ट हम पढ़ने वाले हैं मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के बारे में पढ़ेंगे। इसकी जो शुरुआत होती है वो एक मई 2021 को होती है। शुरुआत कब हो रही है? एक मई 2021 को इस योजना की शुरुआत हो रही है। आप ना ये जरूर ध्यान रखना, योजना के बारे में कुछ फैक्ट होते हैं, कौन-कौन से फैक्ट हमको ध्यान रखने हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। कब शुरू हुई, किस विभाग ने शुरू की, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अन्य कुछ फैक्ट रहेंगे वो हम भी यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे साथियों। एक मई 2021 को मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू होती है। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा संचालित है। कौन इसको चला रहा है? चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग इसको चला रहा है साथियों। आपको ना जो ध्यान रखने वाली बात है ना, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको क्या कि पहले पाँच लाख रुपए तक का क्या था, कैशलेस उपहार दिया जाता था, लेकिन अब जो वर्तमान बजट था ना दो हज़ार बाईस तेईस, उसमें क्या किया गया है, इसके लिए प्रति परिवार पाँच लाख जो रुपए के स्थान पर इसको बढ़ाकर कितना कर दिया है, दस लाख रुपए कर दिया गया है। पाँच लाख रुपए के स्थान पर कितना कर दिया गया साथियों, बजट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार पाँच लाख के स्थान पर दस लाख रुपए की घोषणा कर दी गई है। ये वाला पॉइंट आपको ध्यान रखना है। जो इसमें कुछ चेंजेस कर दिए जाते हैं ना, वो क्या है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। अब तक प्रदेश में क्या है कि सात सौ अट्ठासी सरकारी और पाँच सौ नब्बे निजी अस्पतालों का योजना से जुड़ाव हो चुका है साथियों इस योजना के तहत। इसमें क्या है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम सामाजिक आर्थिक जनगणना दो हज़ार ग्यारह के पात्र अभ्यर्थियों के साथ साथ मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना संविदा कर्मी अगर कोई है और लघु सीमांत कृषक कोई है तो उनको क्या है कि निःशुल्क सुविधा का लाभ मिल जाएगा, उनको दिया जाएगा। प्रदेश के सभी अन्य जो परिवार बसते हैं उनको पचास प्रतिशत पर निःशुल्क चिकित्सा सुविधा उपलब्ध हो सकेगी। तो अभी वर्तमान में तो ये मान के चलो लगभग सभी के लिए फ्री है, ये यही मान सकते हैं, कृषकों और सभी के लिए ये फ्री की गई है। तो ये वाला पॉइंट भी आप ध्यान रखोगे। नेक्स्ट है साथियों मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना। मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना ये भी अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है।
इसकी शुरुआत जो होती है 2 अक्टूबर 2011 को, 2 अक्टूबर 2011 को मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत होती है। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के द्वारा ये चलाई जा रही है। कौन से विभाग के द्वारा? चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग। ये जो ना शॉर्ट मैंने बनाया आपके लिए भी, कौन सा विभाग इसको चला रहा है और कौन सी योजना का नाम है, वो एक शॉर्ट शॉर्ट वीडियो बना रखा है, तो आप वो जाकर देख सकते हो। इस योजना के मुख्यतः हमको दो घटक ध्यान रखने हैं, एक तो निःशुल्क दवाइयाँ दी जाती है और एक निःशुल्क परीक्षण किया जाता है। दवाइयाँ भी निःशुल्क दी जाती है और परीक्षण भी निःशुल्क किया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, आवश्यक दवाइयों में इसमें क्या साथियों, लगभग नौ सौ इकहत्तर जो कुल है ना, कुल आप ध्यान रखना, कुल वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, कुल जो नौ सौ इकहत्तर दवाइयाँ औषधियाँ जो है निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाएगी। कितनी दवाइयाँ उपलब्ध करवाई जाएगी ये पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। कुल नौ सौ इकहत्तर करवाई जाएगी। कब की है ये? तो दो अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह की योजना है, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना। निरोगी राजस्थान अभियान के बारे में पढ़ेंगे। निरोगी राजस्थान अभियान के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। अट्ठारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को, अठारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को ये लागू होता है। अठारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को निरोगी राजस्थान अभियान लागू होता है। निरोगी राजस्थान अभियान चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग, विभाग कौन सा है? चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग ही है। इस अभियान के सफल क्रियान्वयन के सॉरी इस अभियान के सफल क्रियान्वयन के लिए प्रदेश के प्रत्येक गांव और शहरी वार्डों में वह जो वार्ड है उनमें एक एक महिला एवं पुरुष स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किए जाएंगे। ये वाला पॉइंट ध्यान रखना, स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किए जाएंगे, ये वाला आपको ध्यान रखना है। स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किए जाएंगे, चाहे प्रत्येक गांव हो चाहे शहर हो, उनके एक वार्ड में एक स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किया जाएगा। मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना के बारे में जानेंगे। तो ये जो इसकी घोषणा है वो राजस्थान बजट दो हज़ार बाईस तेईस में दुर्घटना बीमा योजना की घोषणा की गई है। मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना बजट दो हज़ार बाईस तेईस में इसकी घोषणा होती है। इसके अंतर्गत चिरंजीवी योजना में बीमित परिवार को पाँच लाख रुपए तक का दुर्घटना बीमा कवर निःशुल्क उपलब्ध हो सकेगा। वहाँ पर कितना था, उसमें जो था दस लाख तक था, और यहाँ पर क्या है, चिरंजीवी दुर्घटना बीमा में कितना है, पाँच लाख रुपए तक है। ऐसे आप इसको कंपेरेटिव भी याद रख सकते हो। हमने प्रयास किया कि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा योजनाएं करवाई जा सके। और साथियों, अगर आप राजस्थान में रीट की तैयारी कर रहे हो, सेकंड ग्रेड की तैयारी अगर आप कर रहे हो ना, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। मैं तो आपको यही कहूँगा, राजस्थान में किसी भी स्टेट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, जो राजस्थान लेवल का एग्जाम है, तो उसके अंदर ये योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। तो मैं आपको कहना चाहूँगा वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखिए और सभी साथियों के साथ इसको शेयर कीजिए।
शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, शुद्ध के लिए युद्ध अभियान किसका है? तो चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग का ही है। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा चलाया जा रहा है शुद्ध के लिए युद्ध अभियान। चलाया कब गया वो हमको भी ध्यान रखना है, 26 अक्टूबर 2020 को। 26 अक्टूबर 2020 को इस अभियान को चलाया गया। अभियान किस पे है शुद्ध के लिए युद्ध? तो खाद्य पदार्थों में मिलावट को रोकने के लिए, खाद्य पदार्थों को मिल जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनके अंदर मिलावट होती है उनको रोकने के लिए ये अभियान चलाया गया है 26 अक्टूबर 2020 को। नेक्स्ट है, मिलावटखोरों के विरुद्ध कड़े कदम उठाने के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में राजस्थान खाद्य सुरक्षा प्राधिकरण का गठन किया गया है। मुख्य सचिव, मुख्य सचिव आपको ध्यान आ रहा होगा ना, उषा शर्मा ऐसा करके जो सेकंड महिला बनी है उषा, ये भी आपको ध्यान आना चाहिए, उषा शर्मा का नाम ध्यान आना चाहिए। मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना, मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना कौन सी है? उसके अंदर क्या होगा कि एक तो इसमें हमको ध्यान रखना है कौन सा विभाग चला रहा है। मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना वो मैंने वहाँ पर भी बताई थी आपको कि उसमें निःशुल्क दवा योजना के तहत जांच भी की जाती है, तो इसके तहत एक योजना अलग की गई है चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग द्वारा, इसका जो है नोडल विभाग रहेगा, चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग नोडल विभाग बोल दो, इसके द्वारा ये संचालित की जा रही है 7 अप्रैल 2013 को। 7 अप्रैल 2013 को ये योजना शुरू की गई। मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना 7 अप्रैल 2013 को शुरू की गई। इसके तहत क्या है कि जो राजकीय अस्पताल है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, वहाँ पे जो रोगी आते हैं उनका संपूर्ण उपचार जो है उपलब्ध हो सके, प्रयोगशाला की क्षमता बढ़ाई जा सके एवं जांच सुविधा उनको उपलब्ध करवाई जा सके। साथियों इसमें हमको ध्यान देना है, चिकित्सालयों में 90 जिला उपजिला सैटेलाइट में छप्पन सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में सैंतीस तथा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों व डिस्पेंसरी चिकित्सालयों में पंद्रह प्रकार की जांचें निःशुल्क उपलब्ध हो सकेगी। यानी अगर जिले में है तो वहाँ पे नब्बे है, उपजिला सैटेलाइट है वहाँ पे 56 जांच हो सकती है, केंद्रों में सैंतीस हो सकती है और डिस्पेंसरी चिकित्सालय वहाँ पर पंद्रह प्रकार की जांच जो है निःशुल्क उपलब्ध करवाई गई है। घर घर औषधि योजना बहुत ही अच्छी योजना है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे अगर साथियों ये योजना वाला टॉपिक पढ़ने के बाद आप इस पर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहते हो ना, तो हमने इसके MCQ करवा रखे हैं, फिफ्टी प्लस MCQ करवाए हैं, बहुत ही अच्छे हैं। वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पहले योजना कंप्लीट देखना फिर वो वाले क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, इससे आपकी योजना वाला टॉपिक तो है ना वो तो कवर हो जाएगा। घर घर औषधि योजना 18 अप्रैल 2021 की योजना है। 18 अप्रैल 2021 की घर घर औषधि योजना है। राजस्थान राज्य मंडली मंत्रिमंडल द्वारा इसकी घोषणा की गई है और वन विभाग इसको चला रहा है। कौन सा विभाग चला रहा है? घर घर औषधि योजना 18 अप्रैल 2022 को वन विभाग द्वारा संचालित है और इस योजना की जो शुरुआत है 1 अगस्त 2021 को हुई थी। इसको क्या क्रियान्वयन करने का 18 अप्रैल 2021 को निर्णय लिया गया है।
प्रदेश स्तर पर क्रियान्वयन करने का निर्णय 18 अप्रैल 2021 को लिया गया है, लेकिन इसकी शुरुआत जो होती है 1 अगस्त 2021 को। शुरुआत कब हो रही है? 1 अगस्त 2021 को इस योजना की शुरुआत हो रही है। वन विभाग इसको संचालित कर रहा है। नेक्स्ट देखते हैं इसके अलावा क्या है इसमें। इसके तहत 1.6 करोड़ परिवारों को 5 वर्षों के अंदर 3 बार, कितनी बार दिए जाएंगे? 3 बार में दिए जाएंगे। तुलसी, गिलोय, अश्वगंधा, कालमेघ, यानी चार पौधे तीन बार में चार पौधे दिए जाएंगे, चार पौधे 3 बार दिए जाएंगे। तो तुलसी का दिया जाएगा, गिलोय का दिया जाएगा, अश्वगंधा दिया जाएगा, कालमेघ दिया जाएगा। दो दो पौधों सहित कुल 8 औषधीय पौधे निःशुल्क उपलब्ध करवाए जाएंगे। दो दो पौधे देकर यानी 8 पौधे उनको निःशुल्क उपलब्ध करवाए जाएंगे। 3 बार के अंदर दिए जाएंगे। तुलसी, गिलोय, अश्वगंधा, कालमेघ, ये नाम भी ध्यान रखने हैं। 4 पौधों के नाम है, 3 बार के अंदर है, 8 औषधीय पौधे निःशुल्क वितरण उनका किया जाएगा साथियों। नेक्स्ट है राजस्थान सिलिकोसिस नीति आई हुई है दो 2019। साथियों ये इंपॉर्टेंट है, सिलिकोसिस नीति हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। राज्य सरकार क्या है कि 3 अक्टूबर 2019 को सिलिकोसिस नीति 2019 को जारी करती है। कब जारी करती है? 3 अक्टूबर 2019 को। 3 अक्टूबर 2019 को राजस्थान की सिलिकोसिस नीति राजस्थान सरकार जारी करती है। इसके तहत क्या है कि सिलिकोसिस बीमारी खास तौर पर खनन, पत्थर तोड़ते या पत्थर पीस कर पाउडर बनाते हैं, गिट्टी बनाने, सैंडस्टोन में है, मूर्ति बनाने जैसे काम में लगे श्रमिकों को होती है। पीड़ितों को क्या है, स्क्रीनिंग, उपचार एवं प्रमाणीकरण के साथ उनके आश्रितों को सहायता एवं पुनर्वास का प्रावधान किया गया है। सिलिकोसिस रोग के प्रमाणीकरण पर पुनर्वास के लिए रोगी को 3 लाख रुपए, पुनर्वास के लिए उसको कितने रुपए? 3 लाख रुपए। रोगी की मृत्यु अंतिम संस्कार हेतु 10,000 रुपये, अगर रोगी की मृत्यु हो जाती है तो उसको अंतिम संस्कार हेतु 10,000 रुपये और परिजनों को 2 लाख रुपए की सहायता दी जाती है। परिजनों को कितनी? 2 लाख रुपए की सहायता दी जाती है। पुनर्वास के लिए उसको 3 लाख की, मृत्यु होने पर 2 लाख रुपए प्लस 10,000 रुपए दिए जाते हैं। मृत्यु उपरांत अंतिम संस्कार के लिए 10,000 और परिजनों को 2 लाख रुपए की सहायता। ये वाले पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। इसमें ये वाला फैक्ट भी इंपॉर्टेंट है, ये वाला जो फैक्ट हम पढ़ेंगे ये इंपॉर्टेंट है साथियों। सिलिकोसिस पीड़ित को पेंशन के रूप में तो 1500 रुपये प्रति माह पेंशन के रूप में दिए जाएंगे, 1500 रुपये प्रति माह। और सिलिकोसिस विधवा पेंशन के अंतर्गत 55 वर्ष की आयु तक 500 रुपये प्रति माह, उसमें क्या 500 रुपये प्रति माह, और 55 से 60 वर्ष की आयु हो गई है ना तो वहां पर क्या 750 रुपये प्रति माह। 60 से 65 वर्ष तक की आयु तक 1000 रुपये और 75 वर्ष से अधिक अगर है तो 1500 रुपये प्रति माह की सहायता दी जाएगी। ये वाले फैक्ट इंपॉर्टेंट है। सिलिकोसिस पीड़ित को पेंशन तो 1500 रुपये है, सिलिकोसिस पीड़ित को ये पेंशन हो गई। अगर उसमें हम देखें कि सिलिकोसिस विधवा अगर कोई है तो उसके पेंशन के अंतर्गत 55 वर्ष की आयु तक 500 रुपये दिए जाएंगे, 55 से 60 है तो कितने दिए जाएंगे? साढ़े सात सौ रुपये दिए जाएंगे। साठ से पचहत्तर वर्ष की आयु अगर है तो एक हज़ार रुपये और पचहत्तर वर्ष की आयु से अधिक है तो वहाँ पर पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे। ये क्वेश्चन सुमेलित करने के प्रकार से पूछा जा सकता है, ध्यान रखना है हमको। नेक्स्ट हमारी नौवीं योजना के अंदर हम आ गए हैं साथियों। आपको वीडियो कैसा लग रहा है एक बार सभी साथियों के साथ शेयर कर दें। आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना, आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना के बारे में पढ़ेंगे। एक सितंबर 2019 से भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना और आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य का विलय करके एक सितंबर 2019 को विलय किया गया है भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना का। ये इस प्रकार पूछा जा सकता है कि कौन-कौन सी योजनाओं का विलय कर कर इस योजना को बनाया गया है। भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना और आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को विलय कर कर आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की गई है। इसके अंदर पात्रता क्या है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट 2013 के अंतर्गत चयनित परिवार रहेंगे। सामाजिक आर्थिक व जाति आधारित जनगणना 2011 के आधार पर आयुष्मान भारत योजना के पात्र लाभी अगर जो लाभ-, लाभार्थी हैं वो भी इसके अंदर आ जाएंगे। इसका दूसरा चरण जो साथियों हमको ध्यान रखना है 30 जनवरी 2021 से शुरू हुआ है। दूसरा चरण शुरू कब हो रहा है? 30 जनवरी 2021 से शुरू हो रहा है और नए चरण में परिवारों की संख्या अठानवे लाख से बढ़ाकर 1.10 करोड़ परिवार कर दी गई है। अब प्रति परिवार सालाना निःशुल्क उपचार सीमा बढ़ाकर तीन, पहले कितनी थी? 3.30 लाख थी, लेकिन वर्तमान में 5 लाख रुपए तक हो गई है। और उसके अंदर 1401 पैकेज को बढ़ाकर 1576 कर दिया गया। पैकेज कितना? 1576 का पैकेज ये हो चुका है यहाँ पर। ये वाले कुछ ध्यान हमको देने हैं। वार्षिक प्रीमियम ध्यान रखना है कि 1750 करोड़ रुपए का लगभग 80% अंशदान राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। 80% जो अंशदान है ना वो राज्य सरकार यानी राजस्थान सरकार इसको वहन करेगी। ये कुछ फैक्ट थे साथियों जो कि हमें इंपॉर्टेंट ध्यान रखने हैं। कुछ योजना होती है उनके लिए रिलेटेड जो फैक्ट रहने हैं ना, जो इंपॉर्टेंट है। अब हमको ध्यान देना है कि भर्ती से 5 दिन पहले और डिस्चार्ज के 15 दिन बाद तक चिकित्सा खर्च भी निःशुल्क पैकेज में शामिल है। ये वाला फैक्ट आपको ध्यान रखना है। इसके तहत क्या है कि भर्ती से 5 दिन पहले और डिस्चार्ज के 15 दिन बाद तक का जो चिकित्सा खर्च रहेगा वो निःशुल्क पैकेज के अंदर शामिल रहेगा, वो निःशुल्क पैकेज के अंदर शामिल रहेगा। इसके अलावा राज्य सरकार ने बीमा योजना के पैकेज की सूची में कोविड उन्नीस हीमोडायलिसिस रोगों को शामिल कर लिया है। ये कोविड उन्नीस है, हीमोडायलिसिस है, ये भी इस योजना के तहत आते हैं। Rajasthan state health insurance agency और new India insurance company limited के मध्य एमओयू भी हुआ है। इसके तहत Rajasthan state health insurance agency और new India insurance company limited के मध्य एमओयू हुआ है साथियों। नेक्स्ट हमारी 10वीं योजना है मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना। मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना के बारे में पढ़ेंगे।
ये जो संपूर्ण राज्य के अंदर है 25 जून 2021 को शुरू होती है। 25 जून 2021 को संपूर्ण राज्य में संचालित की जाती है। इसके तहत क्या है कि महामारी में अनाथ हुए बच्चों, विधवा महिलाओं एवं उनके बच्चों को आर्थिक, सामाजिक और शैक्षणिक संबल प्रदान करने के लिए इस योजना को शुरुआत की गई है। उनको संबल प्रदान करने के लिए योजना शुरू की गई है। इसमें प्रत्येक अनाथ बालक बालिका को तत्कालिक सहायता के रूप में एक लाख रुपये दिया जाएगा। एक लाख रुपये तो तत्कालिक सहायता होगी, एक मुफ्त सहायता यानी एक लाख रुपए एक मुफ्त सहायता के रूप में दे दिए जाएंगे। 18 वर्ष की आयु तक उसको पच्चीस सौ रुपये प्रति माह एवं 2000 वार्षिक देय होगा। 18 वर्ष की आयु में उसको पच्चीस रुपये प्रति माह एवं 2000 रुपये वार्षिक देय रहेगा। उसमें 18 वर्ष की आयु पूर्ण होने पर 5 लाख रुपए की सहायता राशि देय है। अगर उसकी आयु पाँच यानी जैसे 18 वर्ष की पूर्ण होती है तो उसके बाद उसको 5 लाख रुपए की सहायता देय है। ये भी ध्यान रखना है साथियों। इसमें ये वाला पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि इसी प्रकार की योजना अंतर्गत विधवा महिला को 1 लाख की तत्कालिक सहायता के साथ ही 1500 रुपये प्रति माह पेंशन देय है। साथ ही विधवा के बच्चों को 18 वर्ष की आयु तक 1000 रुपये प्रति माह व 2000 वार्षिक देय रहेगा। यहाँ पे बस ये वाला चेंज 1500 रुपये प्रति माह पेंशन देय है और साथ ही उनके 18 वर्ष की आयु तक के बच्चों को 1000 प्रति माह और वह 2000 वार्षिक देय इसमें रहेगा। राजस्थान शुभ शक्ति योजना, शुभ शक्ति योजना के बारे में पढ़ेंगे हम। राजस्थान शुभ शक्ति योजना को राज्य सरकार द्वारा श्रमिक परिवार की बेटियों, महिला और अविवाहित लड़कियों को लाभ पहुंचाने के लिए शुरू की गई है। कौन सी? राजस्थान शुभ शक्ति योजना। इसके तहत सरकार द्वारा क्या है, पचपन हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। इसके तहत क्या है, पचपन हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। ये वाला पॉइंट ध्यान रखना है, कितने रुपए की राशि प्रदान, शुभ शक्ति योजना, ये वाला क्वेश्चन है ना, ये वाला योजना पूछी गई है साथियों। हाल ही में जो एग्जाम हुआ था वन रक्षक का, उस एग्जाम में ये राशि पूछी गई थी, ये राशि पूछी गई थी। तो ये राशियां भी हमको ध्यान रखनी है। राजस्थान शुभ शक्ति योजना के तहत पचपन हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। ये योजनाओं से संबंधित कुछ फैक्ट रहते हैं जो कि इंपॉर्टेंट रहते हैं, कितनी राशि दी जा रही है, कब शुरू हुई, कौन सा विभाग चला रहा है। हाँ, अगर उनमें कुछ चेंजेस किया गया है ना तो ये मान के चलिए वो तो डेफिनेट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाती है। मुख्यमंत्री चिरंजीवी जीवन रक्षा योजना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी जीवन रक्षा योजना राजस्थान सरकार द्वारा मुख्यमंत्री चिरंजीवी जीवन रक्षा योजना के तहत प्रदेश में सड़क दुर्घटना में गंभीर घायल व्यक्ति को कम समय में अस्पताल पहुंचाने वाले व्यक्ति को पाँच हजार रुपये एवं एक प्रशस्ति पत्र क्या दिया जाता है उसमें, एक तो पाँच हजार रुपये एवं प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया जाता है। कौन सी योजना के तहत? मुख्यमंत्री चिरंजीवी जीवन रक्षा योजना के तहत ऐसा किया जाता है।
I am शक्ति उड़ान योजना बहुत ही अच्छी योजना है, ये भी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यानी 33 तो वो है ही जो फ्लैगशिप चल रही है, वो तो इंपॉर्टेंट है साथियों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मान के चलो आप। 19 दिसंबर 2021 को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा I am शक्ति उड़ान योजना का लोकार्पण किया गया। 19 दिसंबर 2021 को अशोक गहलोत जी द्वारा I am शक्ति उड़ान योजना का लोकार्पण किया गया। इस योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में दो सौ बयासी ब्लॉक, प्रत्येक ब्लॉक में 5 चयनित आंगनबाड़ी केंद्र है, वहां पर 10 से 45 वर्ष तक की आयु के प्रत्येक किशोर, चाहे वो किशोरी हो चाहे वो महिला हो, लाभार्थी को प्रति माह 12 सैनिटरी नैपकिन को निःशुल्क वितरण किया जाएगा I am शक्ति उड़ान योजना के तहत। आपको क्या ध्यान रखना है, एक तो 19 दिसंबर 2021 को ध्यान रखना है, 19 दिसंबर 2021 ध्यान रखना है, और ध्यान रखना है आपको 10 से 45 वर्ष की आयु, आयु की महिलाओं को 12 स्नैप सैनिटरी नैपकिन क्या है निःशुल्क वितरित किए जाएंगे। ये वाला पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इस योजना में क्या है 200 करोड़ रुपए का प्रावधान प्रस्तावित है। ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाएगा साथियों। मैं आपको ये कहना चाहूँगा, आप एक कॉपी, कॉपी लीजिए और अपने आप उसको थोड़ा सा नोट डाउन कीजिए, सरलीकरण में इसको नोट डाउन करने का प्रयास करें, सिंपली पॉइंट ऑफ व्यू में इसको नोट डाउन कर लें। एक क्विक रिवीजन एग्जाम से पहले इसका ले लेना आप, या आप वीडियो को देख सकते हो दोबारा, वो आपकी इच्छा है आप किस प्रकार करो। क्वेश्चन भी हमने अलग से इस पर करवा रखे हैं, सभी योजनाओं को कवर करने का प्रयास किया कि 50 क्वेश्चन जो हमने किए हैं तो उसमें सभी क्वेश्चन कवर हो जाएं, तो आप वो लगाने का प्रयास भी जरूर करें, उससे आपको अनुमान हो जाएगा कि योजनाओं में क्या किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। मैं आपको बार बार ये कह रहा हूँ, वैसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ये योजना महिला एवं बाल विकास विभाग इसका नोडल विभाग है, यानी उस विभाग के द्वारा चलाई जा रही है, महिला एवं बाल विकास विभाग। नेक्स्ट योजना इंदिरा महिला शक्ति निधि। इंदिरा महिला शक्ति निधि योजना के बारे में पढ़ेंगे। 18 दिसंबर 2019, 18 दिसंबर 2019 को महिला सशक्तिकरण को समर्पित इंदिरा महिला शक्ति निधि योजना का शुभारंभ किया गया है साथियों। इसके लिए राज्य ने प्रति वर्ष 200 करोड़ रुपए अर्थात 5 वर्ष के लिए 1000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। प्रति वर्ष तो 200 करोड़ और 5 वर्ष के लिए 1000 करोड़ रुपए, 5 वर्ष के लिए 1000, यानी 5 वर्ष का बोलोगे तो 200 इंटू पाँच करके आप वो कर सकते हो, 1000 करोड़ का हो गया। इसके तहत क्या है कि महिला एवं सहायता समूह तथा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए इस निधि से 1000 करोड़ रुपए का ऋण मिल सकेगा। 1000 करोड़ रुपए का ऋण उनको दिया जाएगा कि महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाया जा सके। माध्यम से प्रदेश में 5 विभिन्न योजनाएं शुरू की गई है। इस योजना के तहत भी कुछ 5 योजनाएं शुरू की गई है साथियों। इंदिरा महिला शक्ति निधि योजना है ना, इसके तहत 5 अन्य योजनाएं इसमें शुरू की गई है, वो हमको ध्यान रखनी है। विभिन्न 5 योजनाएं शुरू की गई है, तो वो कौन कौन सी है कि इंदिरा महिला शक्ति उद्यम प्रोत्साहन योजना, वो तो नाम सेम ही हो गया कि इंदिरा महिला शक्ति, तो वो तो उस योजना के तहत चलाई गई है, तो ये नाम आपको ध्यान रखना है। उसके आगे उद्यम प्रोत्साहन योजना के तहत क्या होगा कि एक करोड़ रुपए तक का उसको ऋण दिया जाएगा। उद्यम को प्रोत्साहन करना है तो एक करोड़ रुपए तक का वहां पर ऋण हो गया। उसके बाद प्रशिक्षण एवं कुशल संवर्धन योजना, प्रशिक्षण एवं कुशल संवर्धन में क्या है कि पचहत्तर हजार निःशुल्क कंप्यूटर प्रशिक्षण दिए जाएंगे। पचहत्तर हजार निःशुल्क कंप्यूटर प्रशिक्षण उसके अंदर दिए जाएंगे। प्रशिक्षण वाले में आप ये ध्यान रख लेना। और जो लेखा परीक्षण योजना है ना, इंदिरा शक्ति, इंदिरा महिला शक्ति वाला नाम तो ध्यान रखना है आपको। उसके बाद में लेखा परीक्षण योजना है तो उसमें पाँच हजार महिलाओं को लेखन का परीक्षण करवाया जाएगा। उसके अन्य जैसे इसमें शिक्षा सेतु योजना, कौन सी है शिक्षा सेतु योजना के अंदर क्या होगा कि शिक्षा से वंचित रही पचास हजार बालिकाएं एवं महिलाएं, उनको शिक्षा प्रोवाइड करवाई जाएगी। पचास हजार महिलाओं को ये करवाया जाएगा। उसके बाद क्या है कि कौशल सामर्थ्य योजना, यहाँ पे तो क्या है कि प्रशिक्षण कुशल संवर्धन है, यहाँ पर कौशल सामर्थ्य योजना, उसमें दस हजार महिलाओं को कौशल प्रशिक्षण वहां पर दिया जाएगा। अब हमको क्या है ध्यान देना है, इसमें एक करोड़ रुपए तक का ऋण है उद्यम प्रोत्साहन में, इसमें पचहत्तर हजार निःशुल्क कंप्यूटर प्रशिक्षण दिए जाएंगे। लेखा परीक्षण वाली में पाँच हजार महिलाओं को लेखा का परीक्षण करवाया जाएगा। शिक्षा सेतु के अंदर पचास हजार बालिका और महिलाओं को शामिल किया जाएगा और कौशल सामर्थ्य वाले में दस हजार महिलाओं को कौशल परीक्षण दिया जाएगा। जो अन्य फैक्ट इंपॉर्टेंट थे मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। नेक्स्ट पंद्रहवीं योजना के अंदर हम पहुंच गए, मुख्यमंत्री कोरोना बाल कल्याण योजना। मुख्यमंत्री कोरोना बाल कल्याण योजना राजस्थान सरकार के कोरोना वायरस के कारण अनाथ हुए बच्चों की समुचित परवरिश के लिए 12 जून 2021 से मुख्यमंत्री कोरोना बाल कल्याण योजना की शुरुआत 12 जून 2021 से शुरुआत की गई है मुख्यमंत्री कोरोना बाल कल्याण योजना की। अब आपको ध्यान देना है कि कोरोना के कारण माता-पिता दोनों को अथवा एकल जीवित माता-पिता को खाने या बेसहारा बच्चों को इस योजना के तहत तत्काल सहायता के रूप में एक लाख रुपए का एक मुफ्त अनुदान और 18 वर्ष पूरे होने तक ढाई हजार रुपये की राशि प्रति माह दी जाएगी। कितने रुपए की राशि? यानी पच्चीस सौ रुपये की राशि प्रति माह दी जाएगी। ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अनाथ बालक बालिका को 18 वर्ष की उम्र तक 5 लाख रुपए एक मुफ्त सहायता प्रदान की जाएगी। 18 वर्ष की आयु कंप्लीट होने पर 5 लाख रुपए की एक मुफ्त सहायता और 12वीं कक्षा तक की पढ़ाई सुविधा, आवासीय सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। अगर 12वीं कक्षा तक के पढ़ाई करता है ना तो उसको आवासीय रहने की सुविधा भी उपलब्ध करवाई जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं साथियों, इंदिरा रसोई योजना। इंदिरा रसोई योजना के बारे में हम पढ़ेंगे। ये सभी की सभी योजना इंपॉर्टेंट है आपके point of exam point of view से। रीट सेकंड ग्रेड राजस्थान के सभी एग्जाम में ये बहुत महत्वपूर्ण योगदान देने वाली है। राजस्थान सरकार ने कोई सूखा न, सॉरी साथियों, कोई भूखा न सोए के संकल्प के साथ 20 अगस्त 2020 से राज्य सरकार जो है राज्य के शहरी क्षेत्रों में इंदिरा रसोई योजना शुरू कर रही है। इंदिरा रसोई योजना राज्य में कोई भूखा न सोए इस संकल्प के साथ 20 अगस्त 2020 को इस योजना की शुरुआत करती है।
स्वायत्त शासन विभाग, कौन सा स्वायत्त शासन विभाग इसका नोडल विभाग है, यानी उस विभाग द्वारा चलाई जा रही है। इंपॉर्टेंट है ये बातें। इसके तहत, इस योजना के तहत राज्य के शहरी गरीब लोगों को आठ रुपये में गुणवत्तापूर्ण पौष्टिक भोजन दिया जा रहा है। आठ रुपये में दिया जा रहा है साथियों। ये वाला पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आठ रुपये के अंदर उनको खाना मिल, मिला करेगा। आठ रुपये के अंदर इसमें प्लेट दी जाती है। तो पहले इस योजना में क्या था कि राज्य सरकार द्वारा प्रति थाली अनुदान की राशि बारह रुपये थी। पहले जो सरकार थी, हमारी राजस्थान सरकार है, वो बारह रुपये प्रति अनुदान दिया करती थी। लेकिन एक जनवरी 2022, ये वाला पॉइंट ध्यान रखना, एक जनवरी 2022 में इसको बढ़ाकर सत्रह रुपये कर दिया गया है। बारह रुपये से बढ़ाकर इसको कितना कर दिया है, इसलिए ये योजना इंपॉर्टेंट हो जाती है। इंदिरा रसोई योजना इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, फ्लैगशिप योजना के अंतर्गत आती है। तो इसमें क्या है कि पहले बारह रुपये अनुदान दिया करती थी और वर्तमान में सत्रह रुपये अनुदान देती है एक जनवरी 2022 के बाद, और 20 अगस्त 2020 को इसकी शुरुआत होती है। राज्य सरकार इस योजना पर प्रतिवर्ष क्या है कि 100 करोड़ रुपए खर्च करेगी। इस योजना पर 100 करोड़ खर्च करेगी, ये वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट था। मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना, ये भी बहुत ही अच्छी योजना है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना, मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना 24 फरवरी 2021 को शुरू होती है। कब शुरू होती है? 24 फरवरी 2021 को यह योजना शुरू होती है, मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना। यह योजना कृषक कल्याण कोष के माध्यम से तीन वर्षों हेतु अनुदान आधारित योजना है, तीन वर्षों के लिए है। तो इस योजना के अंतर्गत क्या होगा कि पाँच लाख रुपए तो कृषक को उन्नत किस्म के बीज वितरित किए जाएंगे। पाँच लाख जो कृषक हैं, किसान हैं, पाँच लाख किसानों को उन्नत किस्म के बीज दिए जाएंगे। जो कृषक साथी योजना है, ध्यान रखना है आपको, एक हम उसके लिए अलग आएगी वो योजना भी डिस्कस करेंगे, कृषक की रहेगी। तो तीन लाख रुपए कृषकों को निःशुल्क बायो फर्टिलाइजर या बायो एजेंट्स दिए जाएंगे। तीन लाख जो किसान है उनको निःशुल्क बायो फर्टिलाइजर उपलब्ध करवाया जाएगा। तीन लाख किसानों को माइक्रो न्यूट्रिएंट्स किट उपलब्ध करवाई जाएगी। और अन्य क्या रहेगा, एक लाख किसान ऐसे रहेंगे जिनको कंपोस्ट यूनिट की स्थापना की जाएगी। एक लाख किसानों के लिए क्या है, एक लाख किसानों के लिए कंपोस्ट यूनिट की स्थापना यहाँ पर की जाएगी। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना, मित्र योजना, ये वाले ध्यान रखना है। ये वाली योजना मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना है जिसके अंदर बीज उपलब्ध करवाए जाएंगे, बीज से संबंधित ये रहेगी, फर्टिलाइजर उपलब्ध करवाए जाएंगे 24 फरवरी 2021। ये इससे मिलती जुलती है, इसमें लाइट से संबंधित रहेगा। अब मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना आ गई, तो ये क्या है, ऊर्जा का नाम आते ही आपको विद्युत समझ आ जाएगा कि विद्युत से संबंधित हो गई। ये वाला थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। किसानों को आर्थिक संबल प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना का शुभारंभ 17 जुलाई 2021 को किया गया। 17 जुलाई 2021 को इसका शुभारंभ किया गया है। ऊर्जा विभाग इस योजना को चला रहा है। इस योजना पर सालाना 1450 करोड़ रुपए का अतिरिक्त व्यय होगा। 1450 करोड़ रुपए का राजस्थान सरकार इस पे अतिरिक्त व्यय करेगी, खर्च करेगी।
साथियों, इसमें हमको जो इंपॉर्टेंट फैक्ट ध्यान रखना है, इसके अंदर एक तो आप यहाँ पे ध्यान रखो कि प्रति माह इनको है ना, प्रति माह एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे, यानी प्रति माह तो एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम कितना दिया जाएगा एक साल के अंदर, तो बारह हज़ार रुपये। ये ध्यान रखना है। इस योजना के तहत एक हज़ार रुपये प्रति माह और मैक्सिमम एनुअल कितना हो जाएगा, वार्षिक कितना हो जाएगा, बारह हज़ार रुपये वार्षिक हो जाएगा। यह अनुदान सीधे किसान के जो है ना उसके बैंक खाते में आ जाएगा। ये अनुदान राशि जो है वो उसके बैंक खाते में आएगी। अगर उसका बिल ये आप ऐसे कहो ना आठ सौ रुपये भी आया है तो भी उसको एक हज़ार रुपये ही दिए जाएंगे, अनुदान उसके खाते में डायरेक्ट आ रहा है। तो ये ध्यान रखना, प्रति माह एक हज़ार रुपये, मैक्सिमम उसको बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। इस योजना का लाभ मई 2021 से बिजली बिलों पर लागू हो चुका है। बिजली बिल की राशि एक हज़ार से कम होने पर शेष राशि का समायोजन उसी वित्तीय वर्ष के आगामी माहों में किया जाएगा। ये वाला पॉइंट भी आप ध्यान रखना। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना, इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना, इसमें ध्यान रखना, इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना जो है 16 अगस्त 2021 को शुरू होती है। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना 16 अगस्त 2021 को मुख्यमंत्री द्वारा अनुमोदन इसका किया गया है। 16 अगस्त 2021 को इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना 19वीं योजना हम पढ़ रहे हैं साथियों। तो एक बार सभी साथी इस वीडियो को शेयर कर दें अपने सभी साथियों के साथ और वीडियो को लाइक एंड कमेंट कर कर जरूर बताएं कि आपको वीडियो लगा कैसा है। योजना का क्रियान्वयन स्वायत्त शासन विभाग के माध्यम से किया गया है। स्वायत्त शासन विभाग इसका इसके तहत किया गया है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? शहरी क्षेत्र के स्ट्रीट वेंडर्स तथा सर्विस सेक्टर के युवाओं को जो बेरोजगार हैं उनको स्वरोजगार, रोजमर्रा की ज़रूरतों हेतु उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर बनाने के लिए योजना की शुरुआत की गई है। इसके तहत लाभार्थी को बिना किसी गारंटी के, कोई गारंटी की जरूरत नहीं है, यानी उसको पचास हज़ार रुपये तक का ब्याज मुक्त ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा। पचास हज़ार रुपये तक का ब्याज मुक्त ऋण बिना किसी गारंटी के उपलब्ध करवाया जाएगा। योजना का लाभ जो है नगर पालिका हो, नगर परिषद हो, नगर निगम की सीमा में रह रहे पाँच लाख लाभार्थियों को दिया जाएगा। पाँच लाख लाभार्थी अगर नगर पालिका, नगर परिषद या नगर निगम किसी की सीमा में आ रहे हैं तो उनको ये यहाँ पर दिया जाएगा। लाभार्थी की आयु निर्धारण यहाँ पर की गई है कि अठारह से चालीस वर्ष तक ये, ये रहेगी। अठारह से चालीस वर्ष तक की आयु है और वह बेरोजगारी भत्ता का प्राप्त करता ना हो। ये वाला पॉइंट भी ध्यान रखना, अगर उसको बेरोजगारी भत्ता मिल रहा है ना तो वो इसका लाभ नहीं ले सकता है। लाभार्थी की आयु अठारह से चालीस वर्ष होनी चाहिए और वह क्या नहीं होना चाहिए कि बेरोजगारी भत्ता उसको नहीं मिलता होना चाहिए। ये भी पॉइंट यहाँ पर मेंशन किया गया है। योजना एक वर्ष के लिए लागू रहेगी। इकतीस मार्च 2022 तक नए ऋण स्वीकृत किए जा सकेंगे, नए ऋण स्वीकृत हो सकेंगे इकतीस मार्च 2022 तक। पुनर्भुगतान की अवधि बारह माह रहेगी, यानी जो भुगतान राशि है पचास हज़ार रुपये दे दे तो दिए हैं, उनका भुगतान कब तक करना होगा, तो बारह महीने के अंदर उनका भुगतान करना है। नोडल अधिकारी कौन रहेगा? जिला कलेक्टर इसका नोडल अधिकारी रहने वाला है। नेक्स्ट हमारी बीसवीं योजना के अंदर हम आ गए हैं, मुख्यमंत्री लघु प्रोत्साहन योजना के बारे में हम पढ़ेंगे।
मुख्यमंत्री लघु प्रोत्साहन योजना के बारे में पढ़ेंगे। मुख्यमंत्री लघु प्रोत्साहन योजना जो है तेरह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस, तेरह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को शुरू की गई थी साथियों। तेरह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को शुरू हुई। इसका उद्देश्य लघु उद्योगों की वित्तीय संस्थानों के माध्यम से दस करोड़ रुपए तक का ऋण उपलब्ध करवाना है। इसका उद्देश्य क्या है? दस करोड़ रुपए तक का ऋण उपलब्ध करवाना है और जो उद्यमी है उनको पच्चीस लाख रुपए तक के ऋण पर आठ प्रतिशत, पाँच करोड़ के ऋण तक छः प्रतिशत और दस करोड़ तक के ऋण पर पाँच प्रतिशत ब्याज का अनुमोदन है। ये वाला पॉइंट ध्यान रखना। अगर मैं यहाँ पर लिखूं कि पच्चीस लाख वाला है तो उसको आठ प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा, पाँच करोड़ पे आ गए तो उसको छः प्रतिशत अनुदान दिया जा सकेगा और लेकिन दस करोड़ पे पहुंच जाता है तो उसको पाँच प्रतिशत क्या है ब्याज का अनुदान दिया जाएगा। ये वाला पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहती हूँ। नेक्स्ट वाली योजना हम कल डिस्कस करेंगे, जो बाकी हमारी बचती है ना, आज हमने बीस पढ़ लिए, तीस योजनाएं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाने वाला हूँ। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा सभी साथियों के साथ शेयर करें, लाइक करें, कॉमेंट कर कर जरूर बताएं। आप कॉमेंट करते हो उससे हमें पता चलता है कि आपको वीडियो कैसा लगा है, उसी चीज़ से हम पता कर सकते हैं ना। अभी ये ऑनलाइन है तो उसमें कोई हमारी वैसे तो इंटरेक्शन है नहीं, तो कमेंट करते हो उससे हमें पता चलता है कि आपको वीडियो कैसा लगा है। कुछ सुधार करने तो भी आप हमें कमेंट कर कर बता सकते हो साथियों। वीडियो को एक बार सभी शेयर करेंगे, जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे। धन्यवाद।